दोस्तों, credit card या फिर पर्सनल लोन के ड्यू को लंबे समय तक पेमेंट ना करने पर इस तरह का एक legal notice भी आता है, जो कि बैंक कार्ड होल्डर या फिर लोन होल्डर के एड्रेस पर बाय पोस्ट भिजवाती है। इस लेटर का क्या मायने मतलब होता है, इस लेटर में क्या कुछ होता है और ये लेटर असली है या नकली है, इसकी पहचान कैसे करें, सारे पॉइंट्स पर डिस्कस आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो देखिए, ये जो लेटर है ये आप देख सकते हैं बाई पोस्ट है, जहां पर आपको यहां पे पोस्टल टिकट्स लगे हुए हैं। यहां पर जो है ये भारतीय यानी कि इंडियन पोस्ट का एक स्टिकर लगा हुआ है और आप यहां पर देखेंगे तो उस लॉ फर्म का एड्रेस है जिस लॉ फर्म ने इस लेटर को ड्राफ्ट किया है। ठीक है, अब हम इस लेटर को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या कुछ है, क्या कुछ हमें इसमें लिख करके आता है और इस पर कितना हमें तवज्जो देना चाहिए। तो ये लेटर एक्चुअली हमारे एक दोस्त को आया है और उन्होंने ये लेटर मुझे भेजा कि आप इसे चेक करें कि आखिर इसका क्या मायने मतलब है। तो ये देखिए, इस तरह का होता है लेटर। इसे आप लीगल डिमांड लेटर भी कह सकते हैं, legal notice भी कहा जाता है। देखिए, यहां पर इसका जो टाइटल है, सब्जेक्ट है, वो लिखा हुआ है कि legal demand notice for payment of outstanding end of R S चालीस हजार संतावन रुपये। और ये जिसका ड्यू है उसके बारे में पूरा डिटेल है कि लोन है कि credit card है, कब तक आपको पेमेंट करना है, सारी चीजें इस लेटर में मेंशन है। लास्ट में आप देखेंगे तो उस लॉ फर्म का एक स्टंप भी है, मोहर भी है यहां पर। और इसके बाद आप देखेंगे तो यहां पर डेट वगैरह है, यहां पर रजिस्टर्ड एडी है, लेकिन इसमें कोई नंबर वगैरह नहीं है। ठीक है, तो अब इस लेटर को आप स्क्रीन पर देखिए, इस लेटर को थोड़ा हम डिटेल में पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, यहां पर जो लिखा जा रहा है कि sir, under instruction and on behalf of our client HDFC Bank Limited credit card division second floor block A, यानी कि ये HDFC bank के credit card का डिमांड legal notice है। ठीक है, जो कि पहले पारा में एड्रेस दिया हुआ है। तो दूसरे पारा में यह बता रहा है कि HDFC bank limited जो है वो कंपनीज एक्ट 1956 के तहत रजिस्टर्ड है। आप नीचे आ जाइए, तीसरे पारा में है कि our client states that you have availed credit card facility from our client wide credit card number. तो ये credit card का ड्यू है जिसका नंबर यहां पर दिया हुआ है और इनका ये कहना है कि हमारे क्लाइंट ने हमें यह बताया है कि आपने credit card की फैसिलिटी ली है। चौथा पारा में लिखा हुआ है कि that you have availed credit card facility from our client. तो यहां पर बताया जा रहा है कि आपने हमारे क्लाइंट से credit card की फैसिलिटी अवेल की है जो कि चालीस हजार संतावन रुपए का है और यह आउटस्टैंडिंग है। पांचवें पारा में है कि that our client regularly follow up by sending letters, reminders and proposal visit by staffs by you have failed to make payment. तो ये कह रहे हैं कि हमारे क्लाइंट ने रेगुलर फॉलो अप किया, जिसमें लेटर भी सेंड किया, रिमाइंडर भी किया, पर्सनल विजिट भी किया, स्टाफ भी गए, लेकिन सारी चीज करने के बाद भी पेमेंट नहीं हुआ, आउटस्टैंडिंग क्लियर नहीं हुआ। सिक्स पारा में लिखा हुआ है कि that we call upon you make payment of outstanding amount R S चालीस हजार संतावन एज डेटेड। तो छठे पारा में ये एक डेट दिया हुआ है कि भाई आपका जो आउटस्टैंडिंग है वो चालीस हजार संतावन रुपया है, जिसे आपको इस तारीख से पहले पहले पेमेंट करना है। सातवें पारा में लिखा हुआ है कि that our client instructed us to inform you that if you do not make payment of outstanding R S चालीस हजार संतावन, यानी इनका कहना है कि हमारे क्लाइंट ने हमें इंस्ट्रक्ट किया है कि अगर आप चालीस हजार संतावन रुपये सात दिन के अंदर अंदर इस लेटर के रिसीव होने के नहीं करते तो आपके खिलाफ लीगल एक्शन यानी कि रिकवरी सूट फाइल किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद नीचे में लिखा हुआ है कि any type of query kindly contact, तो एक कॉन्टैक्ट नंबर है और एक ईमेल आईडी है जो कि एचडीएफसी बैंक का है। इसके बाद नीचे देखेंगे thank you your faithfully, और यहां पर लॉ फर्म का एक स्टाम्प है। तो ये तो आपने देखा लेटर, लेटर में क्या कुछ लिखा हुआ है ये तो आपने देख लिया। इस तरह का होता है legal notice, जिसे डिमांड लेटर नोटिस भी कहते हैं। अब ये लेटर मिलने के बाद क्या करना चाहिए, क्या इस पर रिप्लाई करना जरूरी है? रिप्लाई नहीं करेंगे तो क्या हमारे ऊपर केस होगा? देखिए इस तरह के कई सारे सवाल लोगों के जहन में आते हैं। तो देखिए ये लेटर बैंक का एक फॉलोअप का हिस्सा है। बैंक लेटर भेजती है ताकि उनका जो फॉलोअप का प्रोसेस है वो भी एक तरह से कंप्लीट होता रहे और वो अपने प्रोसेस के थ्रू रिकवरी का प्रोसेस कंप्लीट रखे। तो ये लेटर भेजना भी एक बैंक का रिकवरी का प्रोसेस है ताकि कस्टमर्स को हम रिटर्न में दे सके कि हमने आपसे कांटेक्ट किया लेकिन आपने फिर भी पेमेंट नहीं किया, और अगर कभी भी किसी भी तरह का कोई कानूनी कार्रवाई होती है तो ये लेटर बैंक के पास एक प्रूफ होता है कि हमने ये लेटर भेजा और हमने रिमाइंडर भी दिया कि, कि आप अपने ड्यू को क्लियर करें, नहीं तो हम लीगल कार्रवाई कर सकते हैं। तो इस लेटर का मतलब यही है। अब इस पर जवाब देना या ना देना यह कोई जरूरी नहीं है। अगर कोई ये सोचता है कि भाई लेटर आ गया हमें तो जवाब देना ही चाहिए, कोई जरूरी नहीं है, आप दे भी सकते हैं, नहीं भी देंगे तो कोई ज्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ये जस्ट एक रिमाइंडर लेटर है कि आपने credit card यूज किया है, उसका ड्यू है, उसे आपको पेमेंट करना चाहिए और यहां पर एक डेट दिया हुआ है। डेट भी फेल होता है, इसके मतलब भी कुछ ऐसा नहीं है कि तुरंत केस हो जाएगा, एफआईआर हो जाएगा, हमें पुलिस उठाएगी, जेल में डाल देगी, बिल्कुल भी नहीं। तो ये एक तरह का रिमाइंडर लेटर है। अब इस लेटर का क्या करना चाहिए, तो इस लेटर को जैसे था वैसे फोल्ड कीजिए और इसे अपने किसी तहखाने में हमेशा हमेशा के लिए डाल करके रख दीजिए। इस लेटर का कोई काम नहीं है, जवाब देंगे तो भी ठीक, नहीं देंगे तो भी ठीक। अगर आप इसका जवाब नहीं देते हैं तो रिकवरी का जो नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो बैंक उसे फॉलो अप करेगी। जैसे कि हो सकता है कि रिकवरी एजेंट को आपके घर पे विजिट करवाए, यानी कि आपके एड्रेस पर भेजे, हो सकता है कि रिकवरी टीम आपके घर पर रेगुलर विजिट करे, आपके आसपास के लोगों को बताना शुरू कर दे कि भाई इस बंदे ने इतना credit card यूज किया है लेकिन इसका ये पेमेंट कर नहीं रहा है। ये सारी बातें नेक्स्ट प्रोसेस में होता है। लेकिन इस लेटर का कतई ये मतलब नहीं कि भाई दूसरे दिन केस हो जाएगा या हमने सात दिन के अंदर पेमेंट नहीं किया तो केस हो जाएगा या हमें पुलिस उठा करके अंदर कर देगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जस्ट ये एक रिमाइंडर लेटर है। अगर आपके पास ड्यू अमाउंट क्लियर करने के पैसे हैं तो मुझे लगता है कि लेटर आने से पहले पहले ही आपको कर देनी चाहिए। और अगर आपके पास पैसे नहीं है तो जाहिर सी बात है कि अगर किसी के पास पैसे नहीं होंगे तो ये फॉलो अप के सारे स्टेप्स कंप्लीट कर लें। अगर पैसे नहीं होंगे, बंदा देने की सलाहियत में नहीं होगा तो वो पेमेंट नहीं कर पाएगा। बहुत सिंपल सा फंडा है। और जहां तक बात है इस लेटर को ड्राफ्ट करने वाली लॉ फर्म का, तो हर एक बैंक एक लॉ फर्म के साथ टाई अप करके रहती है, क्योंकि कई बार उन्हें इस तरह के लेटर ड्राफ्ट करने से लेकर के कानूनी कार्रवाई के लिए भी लीगल टीम की जरूरत पड़ती है। तो इस तरह का लेटर ड्राफ्ट करने के लिए जो लॉ फर्म होते हैं उनसे संपर्क करके उन्हें मंथली बेसिस पर कॉन्ट्रैक्ट बना करके रखते हैं। और इस तरह के जितने भी ड्यू वाले लोग होते हैं, चाहे वो credit card के ड्यू होल्डर हो, चाहे वो पर्सनल लोन के हो, सभी के लिए इस तरह के ड्राफ्ट वही लॉ फर्म करती है जिसके साथ बैंक टाई अप करती है। तो इसके लिए ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। पैसे हैं तो आउटस्टैंडिंग को क्लियर करें, नहीं है तो जाहिर सी बात है कि कोई कहीं से तो कर नहीं सकता, जब पैसे आएंगे तभी करेगा। वैसे हमारा ये वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मकसद लोगों को पैसे ना भरने के लिए मोटिवेट करना नहीं है, बल्कि लोगों तक सही सही जानकारी और इस तरह के जो भी क्वेरी होते हैं, लोगों के जहन में बहुत सारे सवाल खड़े कर देते हैं, उस सवाल का जवाब देना है। और इस वीडियो का बनाने का मकसद भी लोगों तक सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन पास करना है। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोज के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।